आज की इस वीडियो में हम लोग संपूर्ण physics का क्लास 10 वाले बच्चे का जो physics है उसके पूरे चैप्टर्स का, पूरे physics का 18 को महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आया हूं। और ये 18 प्रश्न ही पढ़ना है, बस पूरे physics से इन 18 प्रश्न को पढ़ लेते हैं ना तो 100% हम गारंटी देते हैं कि सारे के सारे physics के प्रश्न लड़ जाएंगे। बशर्ते इस वीडियो को आप शुरू से अंत तक देखिएगा। 18 को महत्वपूर्ण प्रश्न जो हर साल एग्जाम में पूछे जाते हैं और इस बार भी यहाँ से 100% सारे प्रश्न आपके एग्जाम के लड़ जाएंगे। देखिए भौतिकी का महत्वपूर्ण प्रश्न, इसमें पहला प्रश्न है नाभिकीय विखंडन क्या है। देखो नाभिकीय विखंडन का मतलब होता है तोड़ देना, नाभिक को तोड़ देना, यानी नाभिक को छोटे छोटे अणुओं में तोड़ देना ही नाभिकीय विखंडन कहलाता है। देख लीजिए इसका आंसर क्या होगा, भाषा क्या लिखा है, देख लीजिए ध्यान से इसको। देखिए जब किसी परमाणु का नाभिक नाभिकीय अभिक्रिया द्वारा या नाभिकीय अभिक्रिया द्वारा, यहाँ पर द्वारा लिख लीजिए, द्वारा छोटे छोटे नाभिकों में विभाजित हो जाता है तो इस प्रक्रिया को नाभिकीय विखंडन कहते हैं। जैसे पूछता है कि परमाणु बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो नाभिकीय विखंडन के कार्य सिद्धांत पर ही कार्य करता है, ठीक है ना। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए भी है कि परमाणु बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो बाबू क्या बोलेंगे, बोलेंगे नाभिकीय विखंडन के कार्य सिद्धांत पर। दूसरा पूछता है कि हाइड्रोजन बम किसके सिद्धांत पर कार्य करता है, तो हाइड्रोजन बम जो होता है ना नाभिकीय संलयन पर कार्य करता है, देखिएगा, ठीक है। तो नाभिकीय विखंडन का मतलब क्या होगा, नाभिकीय अभिक्रिया द्वारा जो नाभिक होता है उसको छोटे छोटे अणुओं में तोड़ देना, नाभिकीय अभिक्रिया नाभिक को तोड़ देना ही नाभिकीय विखंडन कहलाता है, ठीक है, देख लीजिए। अब दूसरा प्रश्न और VVI, ओम के नियम को लिखिए। देखो ओम का नियम क्या होता है कि ओम के नियम में जो विभवांतर होता है वो धारा के समानुपाती होता है। इसी को लिख दें, किसी निश्चित ताप पर चालक के सिरों पर उत्पन्न विभवांतर उसमें बहने वाली धारा के समानुपाती होती है, यानी चालक में जो विभवांतर उत्पन्न होता है वो बहने वाली धारा के समानुपाती होती है। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, ओम का नियम कहते हैं, अर्थात V समानुपाती I, ठीक है, देख लीजिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अब तीसरा प्रश्न देखते हैं जो हर साल एग्जाम में पूछे जाते हैं, हर साल। देखिए तीसरा प्रश्न बोला है दृष्टि दोष क्या है, यह कितने प्रकार का होता है। दृष्टि दोष क्या है, यह कितने प्रकार का होता है। आंसर देखेंगे, जिस मनुष्य की आंख रेटिना पर प्रतिबिंब बनाने की क्षमता खो देती है, यानी कहने का मतलब जो मनुष्य अपनी आंखों के माध्यम से नहीं देख पाता है उसी में क्या होता है, दृष्टि दोष होता है, चाहे उसी को हम लोग कहते हैं दृष्टि दोष कहते हैं, ठीक है ना। तो जिस मनुष्य की जो आंख की जो रेटिना होती है वो प्रतिबिंब बनाना छोड़ देती है या प्रतिबिंब बनाने की क्षमता खो देती है, प्रतिबिंब बनाने की क्षमता खो देती है, तो उस आंख में क्या उत्पन्न होता है, दृष्टि दोष उत्पन्न हो जाता है। दृष्टि दोष जो होती है ना वो चार प्रकार का हो जाती है। पहला निकट दृष्टि दोष, दूसरा का दूर दृष्टि दोष, तीसरा का जरा दृष्टि दोष और तीसरा का चौथा का अबिंदुकता, ठीक है ना। ये चार दृष्टि दोष होते हैं। अब देखिए चौथा प्रश्न देखते हैं। चौथा प्रश्न बोला प्रकाश के परावर्तन के नियम को लिखे, और VVI प्रश्न प्रकाश के परावर्तन के नियम को लिखे, प्रकाश के अपवर्तन के नियम को लिखे। देखिए प्रकाश के परावर्तन के दो नियम होते हैं, कितने, दो नियम है, ठीक है। पहला, आपतित किरण, परावर्तित किरण और आपतन बिंदु पर खींचा गया अभिलंब तीनों एक ही समतल में होते हैं। कहने का मतलब देखिएगा आपतित किरण भी, परावर्तित किरण भी और जो अभिलंब होता है ये तीनों एक ही बिंदु पर मिलते हैं, ठीक है। और दूसरा का आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होते हैं, अर्थात आई बराबर आर, ठीक है। इस तरह से ये परावर्तन के नियम हो गए। अगला प्रश्न देखिए पांचवा और वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है पांचवा। 18 को मैंने बताया था कि प्रश्न सॉल्व कराऊंगा इस पूरे चैप्टर्स का। विद्युत धारा की प्रबलता को, सॉरी पांचवा प्रश्न यहाँ पर है, प्रतिरोध क्या है, इसका सूत्र और SI मात्रक लिखना है।
प्रतिरोध क्या होता है? जो धारा को रोकता है, यानी परिपथ में वह गुण जो धारा का विरोध करता है उसे ही हम लोग प्रतिरोध कहते हैं, ठीक है ना। प्रतिरोध धारा का हमेशा विरोध करता है, मतलब धारा को रोकने का काम करता है। लिख दिया आपको, देखिए विद्युत परिपथ में बहने वाली धारा को रोकने वाले अवरोध ही, अवरोध का मतलब रोकने वाला बाधक, ठीक है ना। तो विद्युत परिपथ में बहने वाली धारा को रोकने वाले अवरोध ही प्रतिरोध कहलाते हैं। प्रतिरोध को आर से सूचित करते हैं तो आर का सूत्र V बटा आई हो जाएगा, और इसका ऐसे मात्रक निकालेंगे तो क्या निकलता है? ओम निकलता है। ओम का सिंबल इस तरह से होता है, ठीक है। छठा प्रश्न देखिए, विद्युत धारा की प्रबलता को परिभाषित करें। तो बोल सकते हैं विद्युत धारा की प्रबलता मतलब विद्युत धारा चाहे विद्युत धारा की प्रबलता एक ही है। इसका सूत्र अगर याद रखेंगे तो आई बराबर आई मतलब विद्युत धारा हो गया, सूत्र Q बटा T होता है, अब बटा का मतलब एकांक होता है, तो बोल सकते हैं प्रति एकांक समय, क्योंकि T का मतलब समय, तो प्रति एकांक समय में जो आवेश का प्रवाह होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? विद्युत धारा कहते हैं, चाहे विद्युत धारा की प्रबलता कहते हैं। देखिए प्रति एकांक समय में किसी चालक के अनुप्रस्थ काट में प्रवाहित होने वाले कुल आवेश चाहे प्रवाहित होने वाले आवेश के परिमाण को विद्युत धारा की प्रबलता कहते हैं। यानी प्रति एकांक समय में जो आवेश का प्रवाह होता है उसी को विद्युत धारा की प्रबलता कहते हैं, अर्थात I बराबर Q बटा T। इसका ऐसे मतलब क्या होता है? एम्पियर होता है, ठीक है। सातवां प्रश्न देखिए, और वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है सातवां। देखिए इस प्रश्न को आप जानते भी है, प्रकाश का अपवर्तन के नियम को लिखे, और वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रकाश के परावर्तन के नियम लिखने के लिए बोलता है, प्रकाश के अपवर्तन के नियम भी लिखने के लिए बोलता है। तो क्या लिखेंगे? प्रकाश के अपवर्तन के भी कितने दो नियम होते हैं। पहला आपतित किरण और अपवर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर खींचे गए तीनों एक ही तल में होते हैं, चाहे एक ही बिंदु में होते हैं। और दूसरा का आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की ज्या का अनुपात हमेशा एक नियतांक होता है। नियतांक मतलब ये म्यू होगा, म्यू बराबर साइन ए बटा साइन are. इसे हम लोग कौन सा स्नेल का भी नियम कहते हैं। तो ये 7 गो अभी तक प्रश्न हो गया। अब चलिए अगला प्रश्न देखते हैं और पूरे चैप्टर्स को हम लोग खंगारने का काम करते हैं, ठीक है ना। 18 गो प्रश्न है, अगर इन 18 को पढ़ लेते हैं तो हम गारंटी देते हैं कि एक एग्जाम में प्रश्न छूट जाएगा ना तो आप कह दीजिएगा। देखिए बाबू आठवां प्रश्न देखिए क्या बोला है। आठवां प्रश्न बोला है सूर्योदय। आठवां प्रश्न आपका बोल रहा है कि सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य रक्ताभ क्यों प्रतीत होता है। देखो सूर्योदय मतलब जब सूर्य उगता है, सूर्यास्त का मतलब जो जब सूर्य डूबता है, ठीक है ना। तो जब सूर्य और सूर्य उगता है चाहे सूर्य डूबता है तो सूर्य की जो किरणें होती है उसको बहुत दूरी तय करनी पड़ती है हमारी आंखों तक आने के लिए, ठीक है ना। और जब हमारी आंखों तक आती है तो हमारी आंखों तक केवल लाल रंग ही पहुंच पाती है, जिसके कारण से सूर्योदय और सूर्यास्त के समय जो सूर्य होता है ना लाल दिखाई देता है, रक्ताभ का मतलब लाल, ठीक है ना। देखिए आंसर क्या लिखेंगे, सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक आने में अधिक दूरी तय करनी पड़ती है, ठीक है ना। क्योंकि सोचिए अगर बीच में सूर्य रहता तो कोई दिक्कत नहीं होता, लेकिन कोना, सूर्योदय मतलब जहां उगता है कोना में, डूबता मतलब वो भी कोने में है, तो अधिक दूरी तय करनी पड़ती है। और सूर्य प्रकाश को वायुमंडल में मौजूद सूक्ष्म कणों से होकर गुजरना पड़ता है, जो केवल लाल रंग को छोड़कर अन्य सभी रंगों को प्रकटित करता है। यानी सूर्य प्रकाश से हमारी आंखों तक आने के लिए 7 रंग चलती है, लेकिन जो वायुमंडल है, जो पृथ्वी है, वायुमंडल में जो छोटे छोटे कण होते हैं वो सारे रंगों को अपने अंदर खींच लेते हैं, ठीक है ना। और उसके बाद हमारी आंखों तक केवल लाल रंग ही आ पाती है और हमारी आंखों तक केवल लाल रंग ही पहुंच पाती है। इसलिए सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य कैसा दिखाई देता है, लाल रंग का या रक्ताभ प्रतीत होता है, ठीक है ना। इतना एकदम आसान भाषा है। अगला प्रश्न देखिए, नौवा, फ्लेमिंग के दक्षिण हस्त नियम को लिखो। और वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न, एक बार नहीं ये कई बार पूछा हुआ है फ्लेमिंग के दक्षिण हस्त नियम को लिखने के लिए, ठीक है बाबू। देखिए लिखेंगे, यदि दाहिने हाथ का अंगूठा, मतलब दाहिना हाथ उठा लीजिए और इसका अंगूठा ये देखिए, ठीक है ना, यदि दाहिने हाथ के अंगूठे तर्जनी और मध्यमा को इस प्रकार समकोणिक रखा जाए, समकोणिक का मतलब देखो तीन गो अंगुली लेकर चलना, अंगूठा, मध्यमा और तर्जनी। देखो ये तीन अंगुली है, हई मध्यमा, हई अंगूठा हो गया, ये तर्जनी हो गया और ये मध्यमा हो गया, ये तीनों अंगुली देखिए, है तीनों अंगुली क्या है, ये हई अंगूठा, ये तर्जनी और ये मध्यमा हो गया, ठीक है ना। इन तीनों को एकदम एक दूसरे पर 90 डिग्री पर खड़ा करना मतलब समकोणिक, समकोणिक का मतलब 90 डिग्री, ठीक है ना। तो तीनों को समकोणिक रखा जाए कि तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में हो और अंगूठा बल की दिशा में हो, तो जो मध्यमा होगी वो धारा की दिशा संकेत करेगी। कहने का सीधा सा मतलब है ये तीनों उंगली को 90 डिग्री पर खड़ा कर लीजिए, ठीक है ना। अब खड़ा करने के बाद है जो तर्जनी है हई वाला, इसको चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में रखना है, है जो अंगूठा है इसको बल की दिशा में रखना है, तो हई मध्यमा जो है ना धारा की दिशा ही दिखाने का काम करेगी, ठीक है ना। यही आपका कौन सा है, फ्लेमिंग के दक्षिण हस्त नियम है। आगे देखते हैं 10वां प्रश्न देखते हैं, और वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है 10वां बाबू, इतना इंपॉर्टेंट कह नहीं सकते, कई बार एग्जाम में पूछा है। देखिए रेलवे के सिग्नल में लाल रंग का प्रयोग क्यों किया जाता है? रेलवे के सिग्नल में लाल रंग का प्रयोग क्यों किया जाता है? बोल सकते हैं लाल रंग का जो तरंगदैर्ध्य होता है वो सभी रंगों से अधिक होता है, ठीक है ना। अधिक होने के कारण इसका विचलन कम होता है, विचलन का मतलब दूर से भी अधिक दिखाई दे देगा, ठीक है ना, अच्छा से दिखाई देगा। यानी लाल रंग का तरंगदैर्ध्य अन्य सभी रंगों की तुलना में अधिक होने के कारण इसका विचलन सबसे कम होता है, जिसके कारण धुंध, धुंध का मतलब धुआं या घना कुहासा में लाल रंग साफ साफ दिखाई देता है। यानी कहने का मतलब इसका तरंगदैर्ध्य ज्यादा होता है, विचलन कम होता है, जिसके कारण से दूर से भी हमें स्पष्ट दिखाई देता है और कुहासा हो चाहे कुछ भी वो स्पष्ट दिखाई देगा। इसी कारण से रेलवे के सिग्नल में लाल रंग का प्रयोग होता है, ठीक है बाबू। अगला प्रश्न बढ़ते हैं आगे, 11वां प्रश्न देखिए। 11वां प्रश्न क्या करिए, 11वां प्रश्न आपका कह रहा है कि लघु पथन से आप क्या समझते हैं। तो बोल सकते हैं लघु पथन का मतलब क्या होगा, कभी काल तार सट जाता है तो अपने आप शॉर्ट सर्किट, तो लघु पथन का मतलब शॉर्ट सर्किट, ठीक है ना। तो कभी काल तार सटने के कारण से जो परिपथ में हानियां पहुंचती है, चाहे जो आग लग जाती है, उसी को तो हम लोग बोलते हैं। देखो कभी कभी परिपथ में तारों के विद्युत रोधी परत खराब हो जाने से वे आपस में संपर्क में आते हैं। ऐसा होने से विद्युत परिपथ का प्रतिरोध लगभग शून्य हो जाता है और परिपथ में बहुत अधिक धारा प्रवाहित होने लगती है, इसे ही लघु पथन कहते हैं। मतलब कभी काल तार आपस में सट जाता है, सटने के कारण से परिपथ में बहुत ज्यादा धारा प्रवाहित होने लगती है, जिससे हम लोग क्या कहते हैं, लघु पथन कहते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, 12वां प्रश्न, और वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है 12वां, ठीक है। ध्यान से आप लोग देखिएगा, एक प्रश्न एग्जाम में नहीं छोड़ के आना है। देखिए 12वां प्रश्न क्या बोला है, 12वां प्रश्न बोला है आपका विद्युत बल्ब में क्यों निष्क्रिय गैस भरी जाती है, और भी यही मान लीजिएगा, ठीक है ना, ये 18वां प्रश्न भी यही होगा। विद्युत बल्ब में क्यों निष्क्रिय गैस भरी जाती है, क्यों निष्क्रिय गैस भरी जाती है। ध्यान दीजिए, विद्युत बल्ब के अंदर निष्क्रिय गैस भरने से टंगस्टन है, देखो विद्युत बल्ब के अंदर जो फिलामेंट होता है वो टंगस्टन का बना होता है, ठीक है, टंगस्टन का जो फिलामेंट होता है, ठीक है ना, वो क्या होता है, वाष्पित नहीं होता। अगर विद्युत बल्ब के अंदर निष्क्रिय गैस भर दिए जाएंगे तो वाष्पित मतलब उड़ेगा नहीं, ठीक है ना, और यदि हवा उसके संपर्क में आ जाएगा तो भंगुर हो जाएगा। अगर सोचिए बल्ब के अंदर हवा भर देंगे तो उसका फिलामेंट ही टूट जाएगा, भंगुर हो जाएगा, तो किसी काम का नहीं रहेगा। इसी कारण से हवा निकाल कर उसमें क्या भर दी जाती है, निष्क्रिय गैस भर दी जाती है। तो विद्युत बल्ब के अंदर निष्क्रिय गैस भरने से टंगस्टन का फिलामेंट वाष्पित नहीं होता, और यदि फिलामेंट हवा के संपर्क में आ जाए तो वह भंगुर होकर टूट जाता है, इसलिए विद्युत बल्ब में निष्क्रिय गैस भरी जाती है। ठीक है, एकदम आसान भाषा है। अब देखिए 13वां नंबर प्रश्न है, प्रकाश का वर्ण विक्षेपण क्या है, सचित्र वर्णन करें। अब यहाँ प्रकाश का वर्ण विक्षेपण मतलब सूर्य प्रकाश जब अपने रंगों अन्य रंगों में टूट जाता है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, प्रकाश का वर्ण विक्षेपण कहते हैं। देखो प्रकाश जो सूर्य प्रकाश है आगे चलकर प्रिज्म से जब गुजारे हैं तो ये 7 रंगों में टूट गया। इसको शॉर्ट में याद करने के लिए बैजानी पिनाला, 2 4 6, एक यहाँ पर छूट गया वैजानी, यहाँ से यहाँ एक रंग छूट गया, लिख लीजिएगा यहाँ पर, ठीक है ना। यहाँ पर मैं साइड से लिख देता हूँ, यहाँ पर एक रंग लिख लेंगे, नीला छूट गया है, नीला नीला वैजानी पीनाला, ठीक है ना। इस तरह से 7 रंग निकलते हैं सूर्य प्रकाश से, ठीक है। तो ये हो गया आपका प्रकाश का वर्ण विक्षेपण। वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न 18 मैंने पहले ही बता दिया था। इन प्रश्नों को यदि पढ़ लेंगे ना तो 100% गारंटी ठोक देंगे। ये संपूर्ण physics का आपका महत्वपूर्ण प्रश्न क्लास 10 वाले बच्चे का। देखिए आगे 14वां प्रश्न क्या बोला है, 14वां प्रश्न है प्रत्यावर्ती धारा और दिष्ट धारा में अंतर स्पष्ट करें। तो प्रत्यावर्ती धारा और दिष्ट धारा में अंतर इस प्रकार है। देखो एक और प्रत्यावर्ती धारा, प्रत्यावर्ती धारा को इंग्लिश में अल्टरनेटिव करंट, शॉर्ट में एसी कहता है। डीसी दिष्ट धारा को डायरेक्ट करंट, इसको शॉर्ट में डीसी कहते हैं, ठीक है बाबू। अब देखिए इसमें आगे बढ़ते हैं जरा सा हम लोग। देखो प्रत्यावर्ती धारा में पहले लिखेंगे कि इस धारा का मान और दिशा दोनों समय के साथ बदलता है, यानी प्रत्यावर्ती धारा का मान और दिशा दोनों बदल जाता है, लेकिन दिष्ट धारा का जो मान होता है और वो जी दिशा होता है केवल एक ही दिशा में होता है, ठीक है। दिष्ट धारा केवल एक ही दिशा में बहती है। दूसरा लिख सकते हैं इसे आसानी से उत्पन्न किया जा सकता है। जो प्रत्यावर्ती धारा इसको आसानी से उत्पन्न कर सकता है लेकिन दिष्ट धारा को उत्पन्न नहीं कर सकते। तीसरा का ये प्रत्यावर्ती धारा कम खतरनाक होता है, दिष्ट धारा अधिक खतरनाक होती है, ठीक है। प्रत्यावर्ती धारा में कम ऊर्जा हानि होती है जबकि दिष्ट धारा में अधिक ऊर्जा हानि होती है। और पांचवा अंतर लिख सकते हैं, यह अधिक दूरी तय कर सकता है, यानी प्रत्यावर्ती धारा अधिक से अधिक दूरी तय कर सकता है लेकिन दिष्ट धारा अधिक दूरी तय नहीं कर सकता है, ठीक है। ये 5 अंतर लिख सकते हैं। अब देखिए 15वां प्रश्न देखते हैं। 15वां प्रश्न देखते हैं। 15वां प्रश्न, निकट दृष्टि दोष क्या है, इसे दूर करने के लिए किस लेंस का व्यवहार करते हैं। देखो वह दोष निकट दृष्टि दोष में क्या होता है, निकट की वस्तु देख सकते हैं लेकिन दूर की वस्तु नहीं देख सकते हैं। तो वही वह दोष जिसमें व्यक्ति निकट की वस्तु को देख पाता है लेकिन दूर की वस्तु को नहीं देख पाता है, उसे निकट दृष्टि दोष कहते हैं, ठीक है ना। इसे दूर करने के लिए अवतल लेंस का व्यवहार करते हैं। अब 16वां प्रश्न देखिए, 16वां प्रश्न क्या बोला है, जीवाश्म ईंधन क्या है, उदाहरण सहित लिखे। तो जीवाश्म ईंधन मतलब हमारे पृथ्वी में लाखों करोड़ों वर्ष तक जो चीजें दबी रहती है उसी से बनता है जीवाश्म ईंधन। देखो मृत जानवरों और पेड़ पौधों के लंबे समय तक पृथ्वी में दबे रहने के कारण जो ईंधन बनता है उसे जीवाश्म ईंधन कहते हैं। जैसे कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक पेट्रोलियम पदार्थ, प्राकृतिक गैस, ये सब क्या है, एक जीवाश्म ईंधन है, ठीक है। अब 17वां प्रश्न देखते हैं, 17वां 18वां प्रश्न देखते हैं और ये वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न याद रखिएगा। देखो 17वां प्रश्न क्या है, 17वां प्रश्न क्या कह रही है बाबू, 17वां प्रश्न कह रहा है उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस क्यों कहा जाता है। तो बोल सकते हैं उत्तल लेंस अपने से होकर गुजरने वाली सारी किरणों को एक ही बिंदु पर अभिसरित करती है। जो उत्तल लेंस है अपने से होकर गुजरने वाली सारी किरणों एक सारी किरणों को एक बिंदु पर अभिसरित कर देती है, इसीलिए उत्तल लेंस को क्या कहते हैं, अभिसारी लेंस कहते हैं। अब देखिए बाबू 18वां प्रश्न और अंतिम प्रश्न है, हम वाहनों में उत्तल दर्पण को पश्च दृश्य दर्पण के रूप में वरीयता क्यों देते हैं, या इसको पलट के अपने भाषा में पूछता है कि उत्तल दर्पण का उपयोग वाहनों को साइड मिरर के रूप में क्यों करते हैं। तो ये दोनों क्वेश्चन सेम ही याद रखिएगा। देखो आंसर लिखेंगे, उत्तल दर्पण का दृष्टि क्षेत्र अधिक होता है और वह दूर स्थित वस्तु का भी सीधा प्रतिबिंब बनाता है, इसी कारण उत्तल दर्पण को पश्च दृश्य दर्पण के रूप में प्रयोग किया जाता है। ठीक है, इस वीडियो को देखिए जितना ज़्यादा हो सके शेयर करिए। ये 18 गो प्रश्न महत्वपूर्ण 18 प्रश्न है physics का, पूरे physics का याद रखिएगा। और यही 18 को पढ़ना, इससे ज़्यादा आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं, बस इन्हीं 18 को पढ़ लीजिएगा। 100% गारंटी देते हैं कि सारे के सारे आपके प्रश्न लड़ जाएंगे। अगर नहीं लड़ेंगे ना तो हमारे चैनल को डिसलाइक करके अनसब्सक्राइब करके हट जाएगा। ये पूरे physics का 18 महत्वपूर्ण प्रश्न। इस वीडियो को जितना हो सके सभी बच्चों के पास शेयर कर दीजिए। जय हिंद।